हेलो दोस्तों, मैं C M A Gaurav, GST consultant. दोस्तों, आप सभी नोवल कोरोना वायरस की वजह से घरों में बैठे हैं और GST रिलेटेड वर्क नहीं कर पा रहे हैं। इस वजह से आप सभी को GST late filing fees and interest related tension भी हो रही होगी। साथ ही वो रेगुलर डीलर जो कि GST composition schemes को ऑप्ट नहीं कर पाए हैं अभी तक, वो भी सोच रहे होंगे कि मैंने अभी तक GST स्कीम्स ऑप्ट नहीं करी हैं तो मुझे इस साल भी रेगुलर डीलर में रहना पड़ेगा। बट आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Ministry of finance ने आपके इस कंसर्न को देखते हुए कई सारे रिलैक्सेशन स्कीम दी है और इससे रिलेटेड नोटिफिकेशन एंड सर्कुलर भी जारी कर दिए गए हैं। ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए इस वीडियो के अंत तक जरूर जुड़े रहें और जानें उन सारे सवालों के जवाब जो आप ढूंढ रहे हैं। जैसा आप लोग जानते हो, कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक के कारण GST रिटर्न्स भरने में काफ़ी परेशानी हो रही है और इसी वजह से 24 मार्च 2020 को Ministry of finance की तरफ से एक ट्वीट आया था, जिस ट्वीट्स में उन्होंने ये कहा था कि several relief measures taken by the government in India in view of the COVID nineteen outbreak, here are the details of relating to GST indirect and customs, जिसमें उन्होंने GST indirect tax and customs related कुछ बातें बताई थी और साथ में ये भी बताया था कि GST की जो रिटर्न्स हैं उस रिटर्न्स की कमिंग्स डेट्स क्या होंगी और साथ में ही जो इंटरेस्ट की जो प्रोविजंस हैं उस इंटरेस्ट प्रोविजंस में हम कैसे टैक्स पेयर को रिलीफ देंगे और साथ में ही जो भी person taxable person composition scheme opt करना चाहते हैं या उन्होंने जो ऑप्ट कर रखा है उनके लिए रिटर्न्स की डेट्स क्या होगी और साथ में ही उनको कब तक रिटर्न्स अगर वो अपना फाइल करेंगे तो लेट फीस नहीं लगेगी। कि गवर्नमेंट ने जो रिटर्न्स की ड्यू डेट है उसे एक्सटेंड नहीं करा है। गवर्नमेंट ने late filing fee waiver scheme लेके आए हैं जिसमें आपका सिर्फ लेट फाइल नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप अपने ड्यू डेट्स मिस करे करोगे, ठीक है, तो आपको फिर आपको लेट फाइलिंग फीस देनी पड़ेगी और साथ में ही इंटरेस्ट भी आपको बैक डेट से कैलकुलेट किया जाएगा। इस रिगार्डिंग गवर्नमेंट ने 3 अप्रैल 2020 को नोटिफिकेशंस एंड उसके रिगार्डिंग क्लैरिफिकेशंस भी इशू किए गए, जिसमें उन्होंने ये बताया कि clarification in respect of various measures by the government for providing relief to the tax payer in view of spread of novel corona virus COVID nineteen. इस सर्कुलर में गवर्नमेंट ने जितने भी नोटिफिकेशन इशू किए थे उसके रिलेटेड रिमार्क आपके डाले हैं और साथ में सारे पॉइंट एक एक करके सारे पॉइंट्सों को क्लियर किया है। हमने जितने भी नोटिफिकेशंस इशू किए हैं, साथ में जितने नोटिफिकेशंस के सर्कुलर इशू हुए हैं, उस नोटिफिकेशंस का एक समराइज टेबल क्रिएट किया है। इस टेबल के माध्यम से हम आपको समझाएंगे कि जो भी इंटरेस्ट एंड लेट फाइलिंग्स की लाइबिलिटी है, उसे गवर्नमेंट ने आपको कैसे रिलैक्स किया है और गवर्नमेंट आपको कैसे चार्ज करेगी और आप कैसे, आपको कैसे उस इंटरेस्ट की कैलकुलेशंस कैसे करनी है। साथ में ही हम आपको बताएंगे कि जो आपकी रिटर्न्स की फाइलिंग डेट्स है, यानी कि उसको कह लीजिए एक रिलैक्स डेट है, जिस डेट तक आपको लेट फीस नहीं लगेगी, वो क्या होने वाली है, ठीक है। और इसमें हम आपको बताएंगे जो composition scheme से रिलेटेड जो इशू हैं उसे भी गवर्नमेंट ने कैसे रिलैक्सेशन आपको दी है, ठीक है। तो आइए इस टेबल्स में बढ़ते हैं। आपको पता है कि हमारे जहाँ जो रिटर्न्स की जो स्कीम्स हैं वो गवर्नमेंट ने तीन पार्ट में कर रखा है। एक वो टैक्स पेयर जिनका टर्नओवर पाँच करोड़ को एक्सीड करता है, एक वो टैक्स टैक्स पेयर जो जिनका टर्नओवर ग्रेटर देन 1.5 करोड़ है बट लेस देन 5 करोड़ है, और एक वो टैक्स पेयर जिनका टर्नओवर 1.5 करोड़ से नीचे है, ठीक है। अब इसके अकॉर्डिंग ही सारी कैलकुलेशंस एंड सारी डेट्स की कैलकुलेशंस हैं, ठीक है। पहले हम देखते हैं कि वो टैक्स पेयर जिनका टर्नओवर पाँच करोड़ से ऊपर है, ठीक है, उनके लिए चार रिटर्न्स की बेसिकली बात की गई है। फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई 2020 की जो चार रिटर्न्स हैं, इनकी फाइलिंग डेट्स क्या होगी, किस डेट तक उनको लेट फीस नहीं देना होगा। मैं आपको अगेन दोबारा बता रहा हूँ, ये रिलैक्स ड्यू डेट है, ये ड्यू डेट को एक्सटेंड नहीं की गई है। तो अपना रिटर्न्स अगर आप फरवरी 2020 का रिटर्न्स 24 जून 2020 तक आप फाइल कर सकते हो, यहाँ तक आपको, यहाँ पर आपको लेट फीस नहीं लगेगी। फिर अपना मार्च 2020 का जो रिटर्न्स है उसे आप बिना लेट फीस के 24 जून 2020 तक फाइल कर सकते हो। अपना जो भी आपका अप्रैल 2020 का रिटर्न है, ठीक है, और आप टर्नओवर पाँच करोड़ से एक्सीड करते हैं प्रीवियस ईयर्स में, तो आप अपना रिटर्न 24 जून 2020 तक कर सकते हैं। साथ में उन्होंने एक नया नोटिफिकेशन इशू किया तीन अप्रैल 2020 को, जिसमें उन्होंने मई से रिलेटेड भी डेट्स बता दी हैं। मई की जो ड्यू डेट्स होगी वो 27 जून 2020 तक एक्सटेंड हो गई है। अब यहाँ पर ये जो डेट है ये ड्यू डेट एक्सटेंड हुई है, ये ध्यान रखने वाली बात है कि ये क्या है, मई की जो रिटर्न है उसमें ड्यू डेट को एक्सटेंड किया गया है। फरवरी, मार्च और अप्रैल की जो भी G S T R three B की रिटर्न्स हैं उस रिटर्न्स की जो डेट है बिना लेट फीस की वो 24 जून 2020 है। अब हम बात करते हैं उसकी इंटरेस्ट कैलकुलेशंस की कि अगर आपका टर्नओवर पाँच करोड़ से ऊपर है तो इंटरेस्ट कैसे पे करना है, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने कहा है कि अगर आप अपना रिटर्न, ठीक है, चार अप्रैल 2020 तक या मार्च की रिटर्न पाँच अप्रैल दो, पाँच मई 2020 तक या अप्रैल की रिटर्न चार जून 2020 तक अगर आप फाइल कर दोगे तो उस केस में आपको इंटरेस्ट नहीं पे करना, यानी कि इस केस में इंटरेस्ट का जो रेट होगा वो नील होगा, ठीक है।
यानी कि जो भी इसकी अब फरवरी से लेके फरवरी 2020 की रिटर्न्स की डेट तो गवर्नमेंट ने बिना लेट फी के 24 जून तक की है, लेकिन आप 24 जून का वेट नहीं करते, आप अपना रिटर्न अगर पहले ही फाइल कर देते हो 4 अप्रैल 2020 तक, तो उस डेट तक आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं पे करना पड़ेगा। तो अगर आप अपना रिटर्न इन डेट्स के बाद फाइल करते हो, ठीक है, तो उस केस में इंटरेस्ट के लिए गवर्नमेंट ने दो स्कीम लॉन्च की है। एक स्कीम में उन्होंने रिड्यूस रेट की बात की है, जिसमें उन्होंने कहा है 9% का इंटरेस्ट लगेगा, ठीक है, और दूसरी स्कीम में 18% का इंटरेस्ट लगेगा। तो 9% का इंटरेस्ट किसे लगेगा? तो सबसे पहले तो देखना है कि 9% का इंटरेस्ट आपको तभी लगेगा, ठीक है, जब आप अपना रिटर्न, ये तीनों रिटर्न, ठीक है, फरवरी, अप्रैल, फरवरी, मार्च और अप्रैल की रिटर्न, ठीक है, आप 24 जून 2020 से पहले फाइल कर लोगे तो, ठीक है। अगर आप अपनी रिटर्न 24 जून 2020 तक फाइल कर लेते हो या उससे पहले कर लेते हो तो आपको सिर्फ 9% का इंटरेस्ट लगेगा, ठीक है। यानी कि और ये कब से लगेगा, ठीक है, वो भी लगेगा आपको 5 अप्रैल 2020, फरवरी की जो रिटर्न्स है 5 अप्रैल 2020 से कैलकुलेशंस होगी, मार्च की 6 मई और अप्रैल की 5 जून 2020। यानी कि आपको जो इंटरेस्ट देना है, ठीक है, अपने रिटर्न्स, सपोज करो फॉर एग्जांपल, मैं एक एग्जांपल लेता हूँ कि आप अपनी तीनों रिटर्न्स, यहाँ पे जो तीनों रिटर्न्स हैं वो 20 जून 2020 को फाइल कर रहे हो, उस केस में आपको जो इंटरेस्ट देना है वो 5 अप्रैल से लेके 20 जून तक का एक नाइन नाइन परसेंट के रेट से ही आप कैलकुलेशंस करोगे, ठीक है। मार्च के केस में भी आप 6 मई से लेके 20 जून तक का इंटरेस्ट कैलकुलेट करोगे और वहाँ पे आपको 9% का इंटरेस्ट लगेगा। और अप्रैल के केस में भी आपको 5 जून से लेके 20 जून यानी कि 15 दिन का जो डेट है उस दिन का ही सिर्फ इंटरेस्ट देना है और वहाँ पे आपको 9% का इंटरेस्ट देना है, ठीक है। अगर आप अपना रिटर्न 24 जून 2020 तक भी फाइल नहीं कर पाते हो, उस केस में आपको जो इंटरेस्ट लगेगा वो 18% का इंटरेस्ट लगेगा और वो भी आपने कब से देना है, कैलकुलेट कर से करना है, जब उसके बाद जब आपका इन रिटर्न्स का ड्यू डेट ख़त्म हो जाता है, यानी कि एक्चुअल ड्यू डेट्स जो इन रिटर्न्स की होती है वो अगर जैसी ही ख़त्म हो जाती है उसके बाद से ही आपकी इंटरेस्ट कैलकुलेशन शुरू हो जाएगी। फॉर एग्जांपल आपकी जो ये फरवरी की रिटर्न्स की डेट है वो बेसिकली 20 मार्च होती है और मार्च की 20 अप्रैल और अप्रैल की 20 मई, या तो उस केस में फरवरी की रिटर्न्स की जो इंटरेस्ट कैलकुलेशंस है वो 21 मार्च से शुरू हो जाएगी और कब तक लगेगी, 24 जून के बाद आप जब तक ही फाइल कर रहे हैं तब तक आपका ये 18% का इंटरेस्ट चार्ज किया जाएगा। 9% का रिलैक्सेशन इस केस में आपको नहीं मिलेगा। तो अगर आपको रिड्यूस रेट का बेनिफिट उठाना है तो अपने रिटर्न्स को आप उन्नीस चौबीस जून 2020 से पहले फाइल कर दें।
ठीक है, अब नेक्स्ट हम देखते हैं वो टैक्स पेयर जिनका टर्नओवर 1.5 करोड़ से ऊपर है लेकिन 5 करोड़ से नीचे है, उनके लिए हमने फरवरी, मार्च और अप्रैल के जो रिटर्न्स हैं, ठीक है, फरवरी, मार्च और जो अप्रैल के रिटर्न्स हैं उनको, उनकी जो ड्यू डेट्स हैं, उनकी ड्यू डेट्स 29 जून 2020 फरवरी के लिए, मार्च की जो ड्यू डेट्स हैं, ठीक है, 29 जून 2020 और जो अप्रैल की जो ड्यू डेट्स हैं वो है 30 जून 2020। यहाँ भी ध्यान देने वाली बात है कि ये जो ड्यू डेट को एक्सटेंड नहीं है, ये आपका एक तरीके से हम इसे बोल सकते हैं रिलैक्स डेट, जिस डेट तक आपको लेट फीस नहीं लगेगी, आपके रिटर्न्स की ड्यू डेट को एक्सटेंड नहीं किया गया है मैं अगेन, ठीक है। अब यहाँ पे जो इंटरेस्ट की स्कीम है, ठीक है, वो कैसे लगेगी, तो अगर आप अपना रिटर्न्स इन ड्यू डेट्स यानी कि जो रिलैक्स डेट थी उस डेट तक अगर फाइल कर देते हो तो उस केस में आपको इंटरेस्ट नहीं लगेगा। लेकिन अगर आपने अपना रिटर्न्स उनतीस जून, उनतीस जून और 30 जून यानी कि इन तीनों रिटर्न्स की जो रिलैक्स डेट है उस तक भी फाइल नहीं करा, उस केस में यानी कि इस डेट्स के बाद अगर अपना रिटर्न्स इन तीनों रिटर्न्स को फाइल करते हो, उस केस में जो आपकी इन रिटर्न्स की एक्चुअल ड्यू डेट्स होती है, ठीक है, जी हाँ, इन रिटर्न्स की जो एक्चुअल ड्यू डेट्स होती है उसके बाद आपकी कैलकुलेशंस इंटरेस्ट की अराइज हो जाएगी। फॉर एग्जांपल फरवरी की जो ड्यू डेट्स होती है वो 24 मार्च होती है, मार्च की जो ड्यू डेट्स होती है वो 24 अप्रैल की होती है और अप्रैल की जो होती है वो 24 मई होती है। तो यानी कि आपकी जो इंटरेस्ट है वो 25 मई से लगना, 25 मार्च से फरवरी के लिए और 25 अप्रैल से मार्च के लिए और 25 मई के से अप्रैल के लिए आपकी इंटरेस्ट 18% से चार्ज होनी शुरू हो जाएगी और आपको ये देना पड़ेगा 18% का। यहाँ पे आपको कोई भी रिलैक्सेशन इंटरेस्ट रिलेटेड नहीं मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं tax payer having aggregate turnover up to 1.5 crore. वो टैक्स पेयर जिनका टर्नओवर 1.5 करोड़ से कम है उनके लिए ये क्या है स्कीम, उनके लिए जो स्कीम है बेसिकली इनके जो फरवरी, मार्च और अप्रैल की जो रिलैक्स डेट है जिसमें उनको लेट फाइलिंग फीस नहीं लगेगी वो है फरवरी की 30 जून 2020, मार्च की 3 जुलाई 2020 और अप्रैल की 6 जुलाई 2020। यानी कि आप अपनी फरवरी की रिटर्न्स 30 जून 2020 तक बिना लेट फाइलिंग फीस के, मार्च की 3 जुलाई तक और अप्रैल की 6 जुलाई तक अपना रिटर्न बिना किसी लेट फाइल के फाइल कर सकते हो। अब इंटरेस्ट की बात करते हैं तो इंटरेस्ट में हम देखेंगे कि जो जो आपकी आपकी जो ये रिलैक्स डेट है इस तारीख तक अगर अपना रिटर्न फाइल कर दोगे तो आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं लगेगा, यानी कि फरवरी की 30 जून, मार्च की 3 जुलाई और अप्रैल की 6 जुलाई। यहाँ पर भी अगेन अगर आपने ये रिटर्न्स अपने मंथ के रिटर्न्स अगर आपने 30, 3 और 6 जुलाई तक फाइल नहीं करे, ठीक है, तो उस केस में इन रिटर्न्स की जो एक्चुअल ड्यू डेट्स होती हैं अगेन जो कि फरवरी की 25 मार्च, 24 मार्च, मार्च की होती है 24 अप्रैल और अप्रैल की होती है 24 मई। उसके बाद जो डेट्स यानी कि 25 मार्च, 25 अप्रैल और 25 मई से आपके इंटरेस्ट कैलकुलेशंस 18% के अकॉर्डिंग ही लगेगा। अगर आपने रिटर्न्स अपना सपोज करो फरवरी का 1 जुलाई को भी फाइल किया तो आपको इंटरेस्ट पूरा देना है, यानी कि 18% से देना है। और कब से कब तक का देना है, तो 25 मार्च 2020 से लेके 1 जुलाई 2020 तक आपको अपना इंटरेस्ट देना पड़ेगा। यहाँ पे भी अगेन आपको कोई भी रिलैक्सेशन स्कीम नहीं दी जाएगी क्योंकि आपको गवर्नमेंट ने पहले ही रिलैक्स कर दिया है 30 जून, 3 जुलाई और 6 जुलाई तक। अब जो मई की ड्यू डेट्स थी उसको भी एक्सटेंड किया गया है इन टैक्स पेयर के लिए, लेकिन यहाँ पे गवर्नमेंट ने कुछ स्टेट्स के अकॉर्डिंग अपने ड्यू डेट्स डिसाइड किए हैं। यहाँ पे स्टेट्स को दो ग्रुप में बांटा गया है, ग्रुप 1 और ग्रुप 2। जो ग्रुप 1 में जो भी स्टेट्स हैं जैसे छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, ये, ये जितने भी स्टेट्स के नाम आपको यहाँ पे दिए गए हैं उन सारे स्टेट्स के लिए जो GSTR-3B की जो मई की डेट है उसे गवर्नमेंट ने 12 जुलाई 2020 तक एक्सटेंड की है। यहाँ पे डेट को रिलैक्स नहीं किया गया है, यहाँ पे डेट को एक्सटेंड किया गया है, यानी कि आप अपनी थ्री बी की ड्यू डेट्स जो है आपकी एक्चुअल ड्यू डेट्स अब 12 जुलाई 2020 तक हो गई है, ठीक है। साथ में GSTR-3B जो ग्रुप 2 में के जो स्टेट्स हैं, जितने भी स्टेट्स हैं उनकी ड्यू डेट्स 14 जुलाई 2020 कर दी गई है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं extension in due dates for GSTR 5, 6, 7 and 8। 5 जो कि हमारा non resident tax payer file करता है, टैक्स पीरियड मार्च, अप्रैल और मई का जो ड्यू डेट है वो होता है 20 तारीख उसके अगले मंथ का, जो कि एक्सटेंड कर दी गई है 30 जून 2020 तक। GSTR-6 की जो डेट है जो इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर फाइल करता है उसे एक्सटेंड किया गया है 30 जून 2020 तक। GSTR-7 अगेन 30 जून 2020 तक और GSTR-8 जो कि टैक्स कलेक्टर यानी कि TCS कलेक्टर फाइल करता है वो भी 30 जून 2020, यानी कि GSTR 5, 6, 7 और 8 की जो ड्यू डेट है वो 30 जून 2020 है। नेक्स्ट हम बात करते हैं normal tax payer filing form GSTR-1 की, ठीक है, जिसे आपको एवरी मंथ और क्वार्टरली ऑप्शंस में फाइल करना होता है, उनके लिए जो ड्यू डेट्स हैं वो बेसिकली मार्च की जो होती है वो है 11 अप्रैल, अप्रैल की जो होती है वो 11 मई, मई की 11 जून और क्वार्टरली वालों के लिए 30 अप्रैल 2020 जनवरी से मार्च के लिए। तो उनके लिए जो नई डेट्स हैं विदाउट लेट फीस, ठीक है, यानी कि इस डेट तक अगेन आपको लेट फीस नहीं लगेगा, ड्यू डेट एक्सटेंड नहीं हो रही है, ठीक है। तो मार्च 2020 की जो रिटर्न्स हैं उसे आप 30 जून 2020 तक फाइल कर सकते हो बिना कोई लेट फाइलिंग फीस के। अप्रैल की 30 जून, मई की भी 30 जून और जो क्वार्टरली वाले हैं उनके लिए भी ये डेट 30 जून कर दी गई है। यानी कि GSTR-1 की जो ड्यू डेट है उसे भी गवर्नमेंट ने बिना लेट फाइलिंग फीस की जो डेट बढ़ाई है वो 30 जून 2020 की है। ध्यान दो, ये ड्यू डेट नहीं बढ़ी, ये सिर्फ एक एक्सटेंडेड डेट है जिसमें आपको लेट फीस नहीं लगेगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं relief to composition tax payer. जो भी हमारे कंपोजिट, कंपोजिट डीलर हैं उनके लिए क्या रिलीफ है गवर्नमेंट की तरफ से। तो opt in for composite 2020-21 normal tax payer wish to opt for composition scheme should not file 3B and GSTR-1 for any tax period for financial year बीस बीस इक्कीस। ये बिल्कुल ध्यान रखना कि आप एक रेगुलर टैक्स पेयर हो और आप इस साल यानी कि 2021 में आप composition scheme ऑप्ट करना चाहते हो, आपका टर्नओवर 1.5 करोड़ को क्रॉस नहीं कर रहा, उस केस में उन्होंने साफ-साफ कहा है कि आपको अपना अप्रैल मई कोई भी रिटर्न फाइल नहीं करना है। अगर आपने एक भी रिटर्न फाइल कर दी तो उस केस में आपका स्कीम आप ऑप्ट नहीं कर पाओगे। अब ये जो CMP-02 जो फॉर्म ऑप्ट करना होता है जिसके थ्रू हम रेगुलर से कंपोजिट स्कीम में जाते हैं, ठीक है, उसकी जो ड्यू डेट है वो गवर्नमेंट ने 30 जून 2020 तक एक्सटेंड कर दी है, कर दी गई है। यानी कि आप ये अपना फॉर्म 30 जून 2020 तक फाइल कर सकते हो। अगेन जो आईटीसी का क्रेडिट होता है, जो बताना होता है कि आपके जो जिस डेट को आप composition scheme में जा रहे हो उस डेट में क्या आपकी इनपुट टैक्स क्रेडिट थी 19-20 का, ठीक है, वो आपको इक्कीस, वो आपको 31 जुलाई 2020 तक फाइल करना है, ठीक है। जो कंप्लाइंसेज हैं कंपोजिशन डीलर के लिए, उनके लिए क्या है कि जो GST CMP-08 form है टैक्स पीरियड जनवरी टू मार्च 2020 का, उसकी ड्यू डेट 7 जुलाई 2020 तक एक्सटेंड कर दी गई है। और जो GSTR-4 है फाइनेंशियल ईयर 1920 से रिलेटेड का, आपको पता है अब ये GSTR-4 file नहीं होता है, नए फॉर रिटर्न्स CMP-08 हैं, बट पुराने जो आपके फॉर्म्स हैं जो आपने फाइल नहीं करे हैं उसे आप 2019-20 से रिलेटेड जो भी G S T R four form है उसे आप 15 जुलाई 2020 तक फाइल कर सकते हो। साथ में ही गवर्नमेंट ने extension of validity of e-way bill से रिलेटेड बात की है। E way bill whose expiry date lies between 20 March 2020 and 15 April 2020 would also be deemed to valid till 30 अप्रैल 2020। यानी कि जो भी आपके ई वे बिल जिसकी एक्सपायरी डेट 20 मार्च 2020 से लेके 15 अप्रैल 2020 तक की है वो वैलिड रहेगा। तो दोस्तों आशा है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी और पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक, लाइक ज़रूर करें और साथ में ही इसे शेयर करें ताकि दूसरों को भी इन डेट्स के बारे में पता चल सके।